क्या आपके साथ भी ऐसा होता है किसी काम के लिए जा रहे हो और आपको निश्चित नहीं होता ये काम ठीक होगा भी या नहीं, या फिर आप बिल्कुल निश्चित होके जा रहे हैं कि काम हो जाएगा, परंतु जब काम नहीं होता तो क्या निराशा होती है? तो उस काम को ठीक अगर आपका हो जाए, यानी वो निराशा को दूर करने के लिए, काम में आने वाली बाधा को दूर करने के लिए आज मैं आपको छोटे-छोटे उपाय बताऊंगी जिनसे आप जो है उस बाधा को दूर कर सकते हैं। नमस्कार, मैं astrologer, numerologist, vaastu consultant Sarita Gupta आप सबका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। हमारे मन का भय, काम का ना होना या घर से कोई अनिवार्य कार्य के लिए निकलना और इस काम का ना होना हमारे विश्वास को जो है तार तार कर देता है और कई बार हमारे मन में उस बात को लेके डर पैदा हो जाता है कि वो काम हमारा पूर्ण होगा या नहीं होगा। तो छोटे-छोटे जो उपाय हैं जो इस काम की अड़चन को दूर करेंगे, आवश्यक कार्य को, को होने देंगे और हमारे दिलो दिमाग से यानी परेशानी और जो टेंशन है उसको दूर करेंगे और काम आपका पूरा होगा। ये छोटे-छोटे उपाय जो है आप करके देखिए, यकीन मानिए आपको मज़ा भी आएगा और आपका काम भी अच्छा होगा और आप आगे अपने काम को करने के लिए भी उत्साहित होंगे। छोटे-छोटे उपाय हैं जिनको करिएगा ज़रूर, बिल्कुल चुपचाप करना है, क्योंकि कई बार हम जब हम काम कहते हैं ना, दूसरे को बता देते हैं तो हमारा वो काम नहीं होता। बिना किसी को बताए करने से काम में नकारात्मक विचार नहीं होगा, क्योंकि कई बार क्या होता है जब हम किसी को बता देते हैं वो अपने पॉइंट्स रख देता है, कुछ और बोल देता है, तो हमारे मन में संशय हो जाता है। तो बताना नहीं है, भाग्य मजबूत करना है और कार्य को निर्विघ्न संपन्न होने की संभावना जो है बढ़ जाती है जब आप अपने कार्य को मजबूती से बिना बताए करते हैं। आप किसी विशेष कार्य में सफलता हेतु जा रहे हैं और उस दिन प्रातःकाल गणेश जी को आप दूर्वा और लड्डू अर्पित करके आए, देखिए आपकी मनोकामना जो है उनको कहें और देखिए आपकी मनोकामना पूरी होगी। और घर से बाहर जाते हुए इनका आप आशीर्वाद ले लें तो आशीर्वाद से सारे काम निर्विघ्न शुरू होंगे, क्योंकि विघ्न हर्ता गणेश जी को जो है हर काम के लिए हम पहला निमंत्रण देते हैं, उनके बिना हमारे कोई काम नहीं होते। तो आपके काम देखिएगा कैसे सरपट पूरे होंगे। घर से बाहर निकलते हुए ध्यान रखें, घर की किसी स्त्री यानी घर में माँ है, पत्नी है, बहन है या भाभी है, उनके हाथ से दही में गुड़ या चीनी डालकर खा के जाए और उनके हाथ से थोड़ा सा जो है आप केसर भी ले सकते हैं और इससे क्या होगा, आपके कार्य की जो बाधा है वह दूर होगी। और केसर को जब आप अपनी जिह्वा पे लगाएंगे तो आपकी जो वाणी है उसकी सत्यता होगी और आप जो है अपनी बात को पूरा अच्छे तरीके से कह पाएंगे। अब आपको लगता है किसी काम के लिए जा रहे हैं और बाहर निकलने से पहले जो है आपके मन में संशय आ रहा है, तो बुध ग्रह यानी आपको उस काम के प्रति पूरा सा डाउट सा लग रहा है, तो आप क्या करना है, बुध ग्रह का प्रतीक हरी इलायची, आप तीन हरी इलायची को ले लें, दाएं हाथ में रख लें उस इलायची को और श्रीम बोल करके उस इलायची को आप खा लें। वो श्रीम आपने कम से कम ग्यारह बार श्रीम बोलना है, फिर अपने कार्य के लिए बाहर चले जाए बिना टेंशन, बिना स्ट्रेस के, और ध्यान रखिएगा पीछे पलट कर ना देखें, इससे काम अवश्य बनता है। इसके साथ आपने क्या करना है, इसके अलावा घर से बाहर जाते हुए सबसे पहले विपरीत दिशा में यानी उल्टी दिशा में चार पैर आगे की ओर बढ़ाए, यानी जिस डायरेक्शन में जाना है उस डायरेक्शन नहीं, दूसरे डायरेक्शन में, और उसके बाद पलट करके वापस अपने सही दिशा पे आ जाए जहाँ पर आपको कार्य में जाना है। तो इससे सफलता के योग होंगे, कोई टोक होगी, कोई अनचूक होगा या कोई नेगेटिव एनर्जी होगी, सकारात्मकता को घटाने वाली चीज़ें होंगी तो वह दूर हो जाएंगी। और जब भी आप किसी बिजनेस की डीलिंग के लिए जा रहे हैं, कोई कोर्ट का काम है, कोई कोई ऐसा किस्सा है जहाँ पर आपको लगता है परेशानी हो रही है, तो आपने क्या करना है, थोड़े से पैसे अपने कुलदेवी कुल देवता के नाम या जिस भगवान को, शक्ति को आप मानते हैं उनके नाम के वो पैसे उठा करके रख दें और सफलता मिलने की जो है उनसे प्रार्थना करें। वापस इन रुपयों को आने के बाद जो है इन रुपयों को आप किसी गरीब को दान में दे दें। देखिएगा कैसे आपके काम बनते चले जाएंगे। छोटे-छोटे उपाय हैं, बिल्कुल छोटे-छोटे प्रयोग हैं, आप इनको करते रहिए, देखिए कैसे आपको सफलता मिलती है। घर से निकलते समय आपको क्या करना है, अपने हाथ में एक रोटी ले लेनी है और रोटी पर जो है आप थोड़ा सा घी लगा लें। और जब भी आपको मार्ग में रास्ते में चलते हुए कोई कौवा, गाय या कुछ भी आपको दिखाई दे तो वह जो है रोटी आप उनके आके डाल दें। इससे जो है आपको पितरों का भी आशीर्वाद मिलेगा और माँ का भी आशीर्वाद मिलेगा। ये कार्य करने से आपको देखिएगा कैसे आपको सफलता मिलती चली जाएगी और आपका कार्यों का जो बाधा होती है वो धीरे-धीरे दूर होकर आपके कार्य निर्विघ्न होकर के आपके कार्य जो है पूरे होते चले जाएंगे। तो ऐसे ही अगर आपके साथ भी कुछ होता है, आपकी डेट ऑफ बर्थ के अनुसार कुछ ग्रह या कुछ ऐसी वास्तु स्थिति आपको परेशान कर रही हैं, आपके काम नहीं बनने दे रही हैं, अटक रहे हैं, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट लिख सकते हैं, सवाल पूछ सकते हैं, साथ ही परामर्श के लिए दिए गए नंबर पर भी कॉल कर सकते हैं। फिर मिलेंगे नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए लेते हैं विदा। धन्यवाद।